गाइज मुझे बहुत सारे मैसेज आते हैं मेरे इंस्टाग्राम पे, मेरे ईमेल आईडी बहुत सारे मेल्स आते हैं, मेरे WhatsApp पे बहुत सारे मैसेज आते हैं कि हाँ आ, मैं कौन सा माइक लूँ <laughs> या फिर मैंने एक माइक ले लिया है और मुझे लग रहा है यार वो बढ़िया नहीं है। मैं मैं जो जो मुझे आज मैसेज आया था मैं बता रहा हूँ। आज मैसेज आया था कि मैं ऑडियो टेक्निका के एटी ट्वेंटी ट्वेंटी शायद मैं लिया हूँ, बट मुझे लग रहा है कि it's not solving my purpose और मुझे लेना चाहिए रोड एन टी वन है, ठीक है। सेम पर्सन का मैसेज मुझे एक हफ्ते पहले आया था कि मैं जो ऑडियो इंटरफेस यूज़ कर रहा हूँ फोकसराइट सोलो थर्ड जेन, और मुझे लग रहा है कि मुझे ऑडियंट लेना चाहिए। मैं कहा क्यों? मतलब मुझे लग रहा है कि ऑडियंट लेना चाहिए, मेरा आउटपुट वैसा नहीं आ रहा। और इन्हीं का मैसेज शायद मुझे छः महीने पहले भी आया था और ये पूछ रहे थे कि स्टॉक प्लगइन से काम नहीं बन रहा है, क्या मुझे प्लगइन खरीदना चाहिए? मैंने पूछा आप कितने दिन से Music Production में हो या फिर mixing mastering में? बोले कि मैं जस्ट शुरू किया हूँ, ठीक है। तो मुझे समझ आया कि क्या दिक्कत है। तो गाइज़ मैं इसी बारे में आज की वीडियो में बात करने वाला हूँ जिसका कि नाम है shiny object syndrome. Shiny object syndrome में और डीप जाने से पहले मैं आपको छोटा सा अनाउंसमेंट कर दूँ कि हम लोग का जो Music Production कोर्स था, म्यूजिक प्रोडक्शन मैराथन, जो कि अभी जिसका कि रजिस्ट्रेशन चालू है, जो कि ट्वेंटी टू अगस्त से शुरू होगा, जिसपे कि फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट है, वो कल शाम छः बजे ख़त्म हो जाएगा। फिफ्टीन अगस्त को शाम छः बजे ख़त्म हो जाएगा, फिर उसका प्राइस बढ़ जाएगा। तो अगर आपको Music Production प्रोफेशनली सीखना है कि हाँ प्रोफेशनल Music Production कैसे हम करते हैं, कैसे हम गाने को मिक्स मास्टर करते हैं, तो आप जाके रजिस्टर कर सकते हैं। इस कोर्स से रिलेटेड कोई भी डिटेल आपको चाहिए होगी तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन में आपको एक WhatsApp नंबर दे दूंगा जहाँ पे जाके आप इस कोर्स के बारे में कोई भी इंक्वायरी कर सकते हैं। तो हम आते हैं अपने टॉपिक पे। टॉपिक बहुत ही ज़्यादा सीरियस है। टॉपिक है शाइनी ऑब्जेक्ट सिंड्रोम। कोई स्टार्ट करता है म्यूजिक बनाना या फिर चाहे mixing mastering, चाहे प्रोडक्शन, चाहे कुछ भी, तो अपने पे डाउट शुरू में कम करता है, अपने मशीन्स पे ज़्यादा डाउट करता है। खास करके तब जब वो देखता है कोई प्रो लेवल का आदमी जो कि एक बहुत बढ़िया गाना बना रहा है, वो एक हाई लेवल का मशीन यूज़ कर रहा है, चाहे वो माइक हो, चाहे वो ऑडियो इंटरफेस हो, चाहे वो डी डब्ल्यू हो, चाहे कंप्यूटर हो, चाहे एक्स वाई जी कुछ भी हो। और एक बार भी अपने पे डाउट नहीं करता आदमी, उसको लगता है बस मशीन की दिक्कत है भाई, मशीन की दिक्कत है इसलिए दिक्कत हो रही है, ठीक है। तो आपको समझना चाहिए यार मशीन की दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर आप किसी भी चीज़ को लेकर एक्साइट हो जाते हो, चाहे ट्यूटोरियल हो कि हाँ ये ट्यूटोरियल मैं देख लूँगा मैं हो जाऊँगा, और आप दिन भर ट्यूटोरियल देखने में लगे हो ना कि प्रैक्टिस करने में, या फिर अगर आप जो चीज़ देख रहे हो, आप, आप प्लगइन देख रहे हो, आप प्लगइन अगर आप खरीद नहीं पा रहे हो तो जुगाड़ लगा के डाउनलोड कर ले रहे हो, ठीक है। तो ये चीज़ करने से क्या होगा आपको पता नहीं, लेकिन आप क्या होता है कि आपका जो म्यूज़िक से ध्यान होता है वो हट जाता है। आपके करियर को, आपका जो म्यूज़िक करियर उसको किल कर रहा है ये शाइनी ऑब्जेक्ट सिंड्रोम, ठीक है। मेरे पास आज जब चार पांच मैसेज आए ऐसे तो मुझे लगा यार इसके बारे में बात करनी चाहिए, बहुत सीरियस थी, ठीक है। तो जब भी आप म्यूज़िक में घुसना चाहते हैं, जब भी आप म्यूज़िक बनाना चाहते हैं, आपको कुछ ना कुछ रीज़न मिल जाता है कि मेरा ये ख़राब है इसलिए अच्छा गाना नहीं बन रहा है, ठीक है। आपको इससे बचना, इसमें बचना किस किस चीज़ से मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आता है गैस, गियर एक्विजिशन सिंड्रोम, जो मैंने अभी जस्ट एक्सप्लेन किया वही होता है आपका गियर एक्विजिशन सिंड्रोम। कि इसमें क्या होता है कि हमें गियर लेने का टेम्पटेशन होता है कि भाई मैं कि भाई मैं ये वाली मिडी लूंगा या फिर मैं ये वाले स्टूडियो मॉनिटर लूंगा, मेरे पास है जबकि, या फिर नहीं भी मैं हेडफोन पे मिक्स करता हूँ बट शायद हेडफोन पे मिक्स नहीं हो पा रहा है, मुझे स्टूडियो मॉनिटर लेना पड़ेगा। आप शायद इंस्टाग्राम पे किसी का देख रहे हैं, वो, वो प्रोफेशनल गिटार यूज़ कर रहा है और आपने एक बिगनर लेवल का लिया, आपको लग रहा है यार शायद इसीलिए मेरा गिटार अच्छा साउंड नहीं कर रहा। आपको थोड़ा भी डाउट नहीं हो रहा है कि हाँ यार मुझे मिक्स करना आता ही नहीं है, मुझे पता ही नहीं, मैंने कभी पता किया नहीं कि ईक्यू कैसे करते हैं गिटार को, तो कहाँ से अच्छा साउंड करेगा, ठीक है। तो बेसिकली सबसे पहला गियर एक्विजिशन सिंड्रोम की कभी भी आपको लग रहा है कि जब भी आपके पास एक माइक है जिसे आप रिकॉर्ड कर ले और एक डिसेंट रिकॉर्डिंग हो जा रहा है, एक आपके पास ऑडियो इंटरफेस है और एक अच्छा सा मॉनिटरिंग डिवाइस है, एक डी ए डब्ल्यू है, ठीक है, इससे ज़्यादा आपको एक प्रोफेशनल म्यूज़िक बनाने के लिए इनिशियल डेज़ में कुछ नहीं चाहिए, आपका एक नंबर का म्यूज़िक उससे बन जाएगा। जब आपको लग रहा है कि ये कम पड़ रहा है, मुझे अब चार माइक लगानी है, मुझे बहुत सारी चीज़ें रिकॉर्ड करना है, तो हाँ फिर मैं बड़ा सा ऑडियो इंटरफेस लूँगा जहाँ पे चार इनपुट हो, मैं चारों इनपुट लगाऊंगा और फिर जाके मैं सुनूंगा। बट अभी आपको बस अपनी वोकल रिकॉर्ड करनी है, उसमें एक इनपुट दिया हुआ, लेकिन अभी आपको चार चाहिए, छः चाहिए, देन ये बस गैस है, गैस जैसे वो वाला गैस होता है ना, वैसा गैस है, जब ये भर जाता है तो आपको परेशान करता है, ठीक है। दूसरा, दूसरा शाइनी ऑब्जेक्ट सिंड्रोम में आती है एजुकेशन। एजुकेशन पहले मैं क्लियर कर देता हूँ कि एजुकेशन सोच के ये मत करना कि यार एजुकेशन तो ज़रूरी है, अगर हम म्यूज़िक बनाएंगे ये करेंगे तो एजुकेशन तो होना बहुत ज़रूरी है। बट बहुत बार होता है, मेरे साथ भी हुआ था कि एजुकेशन टॉक्सिक बन जाता है हमारे म्यूज़िक करियर में। जब हम प्रैक्टिस कुछ नहीं करते हैं और हम दिन रात ट्यूटोरियल देखते हैं, आप में से खुद काफ़ी लोग बहुत अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे कि हाँ मैं ट्यूटोरियल तो देखा हूँ चौबीस घंटा, प्रैक्टिस कितना किया हूँ, बस डी डब्ल्यू खोलने वाला हूँ, बट अभी खोला नहीं मैंने। तो कभी भी आपको बहुत सारे ट्यूटोरियल्स नहीं देखने, आपको ट्यूटोरियल में लगना नहीं है, ऐसा नहीं कि देखिए ट्यूटोरियल देखना बहुत बहुत ज़रूरी है। मैं खुद शुरू के डेज़ में बहुत ज़्यादा ट्यूटोरियल देखा हुआ हूँ, बट मुझे फ़ायदा तभी मिलना शुरू हुआ जब मैंने उसको अप्लाई करना शुरू किया। ट्यूटोरियल देखने के फ़ायदे हैं, मैं एक चीज़ मानता हूँ, कहीं जाकर कमेंट में मत लिखना कि अरे ट्यूटोरियल से तो फ़ायदा होता है, आपका ट्यूटोरियल देखना छोड़ दें, नहीं आप छोड़िए मत। बट अगर मेरा आप एक ट्यूटोरियल देख रहे हैं तो आप उसको प्रैक्टिस करिए, ऐसा नहीं कि मेरा सब ट्यूटोरियल देख लीजिए और प्रैक्टिस कुछ मत करिए, इससे ना आपका फ़ायदा होगा ना मेरा फ़ायदा होगा। ये भी शाइनी ऑब्जेक्ट सिंड्रोम है कि मुझे ये ट्यूटोरियल देखा how to mix guitar with just one plugin, मैंने देखा, मैं भाई मैं ये वाला ट्यूटोरियल देखूंगा, वॉच लिस्ट में डाल के छोड़ दिया कि दो घंटे का मैं देखूंगा इसको आराम से, दो घंटे फिर बैठ के आपने देखा, फिर आपने एक थंबनेल देखा कि use this plugin to mix your song like god, और फिर आपको लगा यार ये भी देख लेते हैं। ऐसे देखते देखते लूप पे लूप चल रहा है, दिन रात बिंज वॉच कर रहे हैं आप ट्यूटोरियल, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा नुकसान होता है आपके म्यूजिक करियर के लिए, क्योंकि कोई भी चीज़ जब तक आपको रोक के रख रही है आपको प्रैक्टिकली घुसने के लिए, तब तक वो चीज़ आपके लिए नुकसानदायक है। अगर आपको लग रहा है कि यार मैं मिडी कीबोर्ड लूंगा तब जाके चालू करूँ, मेरा मिडी कीबोर्ड अभी सही नहीं है, या फिर मैं जब अच्छा माइक लूंगा तभी मैं शुरू करूंगा, अभी का जो मेरा माइक है वो नहीं अच्छा काम कर रहा है, या फिर मेरे पास बस स्टॉक वी एस टी है, मैं जब वी एस टी लूंगा तब मैं शुरू करूँगा। तो कोई भी चीज़ जो आपको रोक रही है Music Production में प्रैक्टिकली घुसने से, that is harmful for you, that is very very harmful for you, ठीक है। तो इसका ध्यान आपको बहुत ज़्यादा देना पड़ेगा। तीसरा, social media, online community, forum, ये सारी चीज़ें। जैसे कि आपको बहुत लोग बोलेंगे Social Media पे एक्टिव रहो, बहुत ज़्यादा एक्टिव रहो, बहुत सारे Facebook ग्रुप ज्वाइन करो, बहुत सारे फोरम ज्वाइन करो जहाँ पे तुम कॉन्टैक्ट में रहो बहुत सारे लोग की कि हाँ भाई म्यूजिक कैसे बनती है, ये होता है, वो होता है, वो होता है। आप जितने कम्युनिटी में घुसेंगे आपको ज़्यादातर लोग दिखेंगे बहुत ज़्यादा नूब हैं, आपसे बहुत ज़्यादा कम जानते हैं, या फिर वो सिली क्वेश्चन पूछते हैं कि क्यूबेस कितने का आता है, which they can really search on Google, but वो जाके ग्रुप में पूछ रहे हैं, ठीक है। देखिए Social Media पे रहना बहुत ज़रूरी है, यूट्यूब पे रहना बहुत ज़रूरी है, आपका जो क्राफ्ट है उसको दिखाना, उसको शो केस करना बहुत ज़रूरी है। बट ऐसा नहीं कि आपका सारा टाइम उसी में जाए, आप इतना ज़्यादा उसमें हो जाए कि आपका जो प्रोडक्शन है या फिर जो आपका mixing mastering है वो सेकेंडरी हो जाए, आपका प्राइमरी हो जाए कि मुझे Social Media पे ही दिखाना है, ये चीज़ें करना है, वो चीज़ें करना है, ठीक है।
बहुत सारे लोग हैं नेटवर्किंग माइंडसेट में आ जाते हैं कि मुझे नेटवर्किंग, मुझे नेटवर्क बनाना है। जब तक मैं आपको एक बात बता दूं कि जब तक आपका स्किल नहीं बना हुआ है ना, कोई आपको अपने नेटवर्क में नहीं रखने वाला। हार्श ट्रुथ यही है। मेरे पास मैसेज आया था, सर मैं एक गाना बनाना चाहता हूँ, मैं एक राइटर हूँ और आपके तो कांटेक्ट में बहुत सारे लोग होंगे, तो आप एक काम करिए, आप मुझे एक सिंगर दे दीजिए, उन्हें भी राइटर चाहिए होगा तो मैं उनको राइटर मिल जाऊंगा, और आप एक कंपोज़र ऐसे करके चार पांच लोग को मिला दीजिए मेरे साथ, ताकि हम लोग एक गाना बना पाएँ। मैंने कहा कि आपकी लिरिक्स कैसी है? उन्होंने वो थोड़ा सा शर्मा रहे थे कि सर ठीक है मैं लिख लेता हूँ। मैं कहा आप दिखाइए तो। तो उन्होंने दिखाया, तो मैंने कहा कि आपको क्या लगता है लिरिक्स कैसी है? बोला सर सीख रहे हैं। मैं कहा यार पहले सीख लीजिए आप। अगर आपके कोई फ्रेंड है जो कंपोज करते हैं, जो गाना बनाते हैं, तो सही वो आपके साथ काम करेंगे, बट कोई तीसरा बंदा आपके साथ नहीं काम करेगा। अगर वो अच्छे से सीखा हुआ और आप अगर सीख रहे हैं तो अपनी एनर्जी, अपना टाइम, अपना एफर्ट वो वेस्ट नहीं करना चाहेगा। तो ये सोशल मीडिया वाली चीज़ें कि हाँ भाई सोशल मीडिया पे रहना बहुत ज़्यादा, मुझे Facebook संभालना है, मुझे ट्विटर संभालना है, मुझे इंस्टाग्राम संभालना है, मुझे मोजो संभालना है, मुझे यूट्यूब संभालना है, मुझे पता नहीं क्या क्या संभालना है, ठीक है। वो हमेशा आपको नुकसान करेगा, क्योंकि इनिशियली क्या होता है ना, जब आप म्यूज़िक शुरू करो ना तो आपको हर चीज़ से करीब करीब कट जाना पड़ता है कि मैं एक दो चीज़ ही संभालूंगा, ठीक है, बट मुझे म्यूज़िक में ज़्यादा टाइम देना है, मैं स्किल पहले डेवलप करूँ। खास करके जो आपके इनिशियल डेज़ होते हैं जहाँ पे आप शुरू कर रहे हैं, जो कि आप में से काफ़ी लोग जिस लेवल पे हैं उस लेवल की मैं बात कर रहा हूँ कि आप लोग जब स्टार्ट किए आपको ज़्यादा टाइम देना चाहिए आपके Music Production पे, आपको आपके प्रैक्टिकल पे, ठीक है, यहाँ पे ज़्यादा टाइम आपको देना चाहिए। और वहाँ पे अगर आप सोशल मीडिया पर लग गए हैं कि मैं लाइव जाऊँगा <laughs> और वहाँ पे आप सोशल मीडिया पर लग गए कि मैं लाइव जाऊँगा, मैं हर मंडे को लाइव जाऊँगा, ठीक है, तो ठीक है, सेलिब्रिटी वाली चीज़ें देख के सुन के अच्छा लगता है यार, लाइव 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 बढ़िया लगता है, but it's not for you, at least अभी के लिए इट्स नॉट फॉर यू. अभी आपको टाइम देना। जो सेलिब्रिटीज़ आप देख रहे हैं, जो uh, शादाब रहीम जी चले जाते हैं लाइव, या फिर जो uh, विशाल मिश्रा चले जाते हैं लाइव, उन्होंने अपनी स्किल बहुत अच्छी डेवलप कर ली है, they are at very high level और अब वो जा रहे हैं लाइव। बट आपका अभी क्या काम है, अभी आपका काम है पूरा टाइम देना आपके प्रोडक्शन में, या फिर जो भी आपका क्राफ्ट है। मैं बार बार प्रोडक्शन बोल रहा हूँ, mixing mastering बोल रहा हूँ, क्योंकि इन्हीं के ज़्यादा सब्सक्राइबर मेरे हैं। बट अगर आप सिंगर हैं या फिर अगर आप कोई इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हैं तो अपने आप को उस वेसल में रख के समझिए। तो ये बहुत छोटी सी चीज़ें थी, इसको मैं बहुत बड़ा कर सकता था, लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। अभी पता नहीं कितनी लंबी वीडियो हो गई है। तो बॉटम लाइन यही है कि सक्सेसफुल म्यूजिशियन अगर आपको बनना है तो आपको जो शाइनी ऑब्जेक्ट उनको नो कहना होगा। तो आई होप कि इस वीडियो से आपको कुछ इंसाइट मिला होगा। लास्ट में मैं फिर आपको याद दिला दूं कि हम लोग का जो Music Production कोर्स है उस पर फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है। डिटेल्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक चेकआउट कर सकते हैं। तो अपना ख्याल रखिए, ठीक है। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, जय हिंद।